सो हे गाईज सो अगत है तुम सभी लोग का और एक न्यू फ्रेश वीडियो में सो गाईज फाइनली आज की इस वीडियो में मैं तुम लोग को बताऊंगा CS rank के अंदर 9 लोगी किस तरीक से लाया जाता है सो यह आपर स्कीन के उपर देख पारे हो मैं अभी कर टाइम पे heroic परूँ बट opposite side के अंदर जीतने भी बंदी आये वो सारे के सारे ब्रोंज का बंदी आये तो आज की इस वीडियो में मैं तुम लोग को बताऊंगा किस तरीक से तुम लोग भी CS rank के अंदर 9 लोगी का glitch इस्तेमाल करके every match win करके easily master या grandmaster पे पहुच सकते हो मुझे ये भी बात बता है बहुत सरे वीडियो तुमने youtube पे देखा है बट अभी भी match making तुमारा नहीं हो रहा है नोप वाले बंदे नहीं आ रहे opposite side के अंदर तो इस वीडियो के अंदर में तुम लोग को easy trick बताऊंगा जो तुम लोग को वीडियो को पुड़ा end तक देखना पड़ेगा उसके लिए उससे पहले तुम लोग उसे मेरे एक छुटी request है वीडियो अगर अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना और चैनल पर अगर fast time विजिट कर रहे हो तो ज़रूर करना subscribe ताकि आगे भी वीडियो का notification और मिलते है सो गाइस वास्ट फुले मैं तुम सबी लिएगो को एक चीज में clear कर दू आज की इस वीडियो को skip करके मत देखना नहीं तो तुम लोग को कुछ भी समझ में नहीं आएगा फिर भी बहुत सारे लोग कोमेंट करके बोलते हो कि CS rank के अंदर नूब लोबी का glitch वगरा नहीं आ रहा है किस तरीके से लगया जाता है इसलिए वीडियो को skip करके मत देखना अभी कर टाइम पर CS rank के अंदर नूब लोबी का glitch लाने के लिए तुम्हें एक ही चीज़ करना पड़ेगा वीडियो को जादा मैं लंबी नहीं करूँगा तुम्हें मैच मेच मेचिंग सीखना पड़ेगा अगर तुम लोग मैच मेच मेचिंग सीख जाओगे तो तुम्हारे मन पसंदिता हिसाब से प्लेयर आएंगे ओपोजिट साइट के अंदर अब तुम में से बहुत सारे लोग एक चीज़ नुटिश करना बहुत बड़े-बड़े क्रियेटर अभी के टाइम पे CS rank का वीडियोज वगरा डाल रहे ठीके, सो CS rank के अंदर किस तरीके से ओलुक एक दूसरे का गेम के अंदर चले जाते ये मैच मेच मेचिंग करके चले जाते मैच मेच मेचिंग करने का सिम्पूल एक ही तरीका है तुम जिस ग्रूप बनाओगे उस ग्रूप के अंदर एक PC का बंदा होना चाहिए means PC वाले बंदे को अगर तुम लोग बुलाओगे तो 101% तुमारा मैच मेच मेचिंग लगेगा तुमारे हिसाब से तुम अपने opposite side के अंदर प्लेयर वगरा ला सकते हो अब किस तरीके से लाओगे ओभी मैं तुम लोग को बता दे रही हूँ तुम लोग जिस PC वाले बंदे को बुलाओगे उसका लेबल मतलब ID का जो लेबल है लेबल जादा नहीं होना चाहिए 30 या 40 मैक्सिमाम ठीके एंड उसका जो CS rank का score मतलब score मतलब तुम में से बहुत सारे लोग को पता भी नहीं ये मैं बता दे रही हूँ मतलब हमारा Diamond Platinum Heroic Master इस तरीके से होता है ना उसका Platinum या Diamond तक चलेगा बट उससे अगर निचे वाले बंदे को बुलाओगे तो तुमारे लिए best रहेगा opposite side के अंदर अपने आप भ्रोंज का Lobby आ जाएंगे इन ट्रिक को यूज करके तुम लोग easily Noob Lobby का Glitch ला से तो मैंने भी इस तरीके से ही Noob Lobby का Glitch लाया अभी के टाइम पे मेरे पास तो जाधा टाइम वगरा नहीं है नहीं तो मैं तुम लोग को 15 दिन के अंदर जाधा सा जाधा 15 दिन 15 दिन के अंदर मैं easily Grandmaster चला जाता मैं जाधा धर गेम नहीं खेलता हूँ इसकी बज़े से यह होता है जीतने भी बरे-बरे यूटुबर यह लूग क्या किस तरीके से करते ही अभी मैं तुम लोग को बता दे रही हूँ यह लूग मेच मैकिंग देखके करते है ठीके मान लो मैं एक यूटुबर हूँ अभी कर टाइम पे मेरा Lobby लग रहा है दो का Lobby ठीके अब मैं तुम लोग को डीटेल्स नहीं बता सकता Lobby वगरा किस तरीके से लगता है क्योंकि समझ रहो ना पॉलीसी वगरा थुड़ा उलंगन हो जाएगा सो Lobby देखके यह लूग मतलब मान लो अभी कर टाइम पे मेरा Lobby लग रहा है दो ठीके तुम भी एक यूटुबर हो तुम भी लाइब स्ट्रीम कर रहे हो तुम चाहते हो मेरे गेम के अंदर आने के लिए तो तुमें भी दो का Lobby लगाना पड़ेगा तब अपने आप गेर टाइम पे जाके CS rank के अंदर नूबलोबी का ग्लीज वगरा फाइदा वगरा उठा लो एंड इसी के साथ साथ इस वीडियो करती है आप पर एंड एंड हाँ चैनल को सस्क्रेब करके बेल नुटिफिकेशन ओल पे रहतना ताकि आगे भी यहसे इन्पोर्टेंट वीडियो का नुटिफिकेशन ओर मिलते रहे एंड मिलते नेक्स्ट वीडियो में